नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी बहुत ही आसान और सरल तरीके से गले में पाइपिंग लगाना। जैसे अभी मैंने आपको अंदर वाली अस्तर वाली जो पट्टी है वो बताई थी। जैसे हम अस्तर वाला जो कपड़ा है वो गले में लगा सकते हैं। अगर हमारे पास कपड़ा कम है तो अस्तर वाली पट्टी भी लगा सकते हैं, तो वो भी ज़रूरी था, तो वो भी मैंने आपको बताया है। उस वीडियो को आप ज़रूर देखें, उसमें मैंने अलग तरीके से गला बनाया है और बहुत ही आसान और सरल तरीके से समझाया है। अब देखिए, कुछ लोग गलतियाँ करते हैं कि हमारा जो गला है वो सही से नहीं आ रहा है। तो देखिए, सबसे पहले आपको सूती कपड़े पे बनानी है पाइपिंग। सूती कपड़े पे पाइपिंग बनाने से क्या है, आपको पता चलेगा कि आप कहाँ पे गलतियां कर रहे हैं, और सूती कपड़े पे सफाई भी आती है। अगर आप सूती कपड़े पे अच्छे से बना लेते हैं तो समझ जाना कि आपका जो कपड़ा है वो रेशमी है और आप अच्छे से नहीं उस कपड़े पे बना पा रहे हैं, क्योंकि जो रेशमी कपड़ा होता है वो थोड़ा बनाने में कठिन होता है। हम भी बराबर प्रेस लगाते हैं उस पे और बड़े सफाई से उसे बनाना पड़ता है। तो देखिए, सबसे पहले आपको सूती कपड़े पे बनाना है, उसके बाद आप जो भी अस्तर वाले ब्लाउज है उन पे बनाएं, और जहां तक है वहां तक जो नए लोग हैं वो पहले सूती कपड़े पे बनाएं और सीखें। और देखिए, इसी तरीके से जैसे हम गले की बात करें तो जैसे पीछे का गला आगे की साइड आ रहा है तो आप कहीं ना कहीं जोड़ने में उसे गलत जोड़ देते हैं। अब देखिए, जैसे मेरा ये ब्लाउज है तो देखिए यहाँ पे आप देख रहे हैं ना, ये शोल्डर हमारा यहाँ से बराबर जुड़ा हुआ है। कुछ लोग क्या करते हैं, यहाँ पे आगे पल्लर ज्यादा निकाल देते हैं तो वो थोड़ा गला भी पीछे का आगे की साइड आता है और यहाँ से तीरा भी जाता है। तो आपको यहाँ से शोल्डर जब जोड़ रहे हैं वो बराबर जोड़नी है। और कुछ लोग कह रहे हैं कि हमारा गला गोल नहीं आता है, तो देखिए यहाँ पे जब हम ढाई इंच की चौड़ाई लेते हैं उसके बाद हम कटिंग करते हैं, तो देखिए आप लोगों को गोल गला चाहिए। तो यहाँ पे देखिए हमारी जो चौड़ाई है वो दो इंच की है, तो आप यहाँ पे भी ढाई इंच पे ऐसे निशान लगा लें। अब जब आपने यहाँ पे निशान लगा लिया है तो उसको देखिए आप ऐसे गोलाई में यहाँ पे ऐसे करके गोलाई में कटिंग करें। इससे क्या है कि नीचे की साइड भी गोलाई आ जाएगी और ऊपर से आपने ढाई इंच लिया है तो गला भी नहीं उतरेगा। तो यहाँ पे हम नीचे का जो गला है वो ढाई इंच की हमने चौड़ाई ली और गोलाई में कटिंग किया। अब इसी टुकड़े को हम दूसरी साइड रख लेंगे, जो हमारा दूसरा पल्लर है। तो यहाँ पे हमारी काज वाली पट्टी है, तो इसको हमें ऐसे करके रखना है, देखिए इस तरीके से। तो यहाँ पे देखिए हमने इस तरीके से दोनों साइड गले को गोलाई में काट लिया। अब हमें यहाँ पे जो हमारा तीरा है वो देखना है। देखिए तीरा बराबर आना चाहिए, पट्टी भी बराबर आनी चाहिए, इस तरीके से देख लेंगे। अब देखने के बाद हमें बराबर लग रहा है।
यहाँ पे देखिए बराबर है। अब हम इसमें लगाएंगे पाइपिंग। तो पाइपिंग के लिए हम कोई भी कपड़ा ले लेंगे, जैसे कटिंग का हमारा कपड़ा बचा हुआ है वही हम यूज करते हैं। तो यहाँ पे मैंने अलग से कपड़ा लिया है, इससे क्या है आपको अच्छे से समझ में आए। तो देखिए कपड़े को हम तिरछा करेंगे तो यहाँ से हम ऐसे कुर्नी से तिरछा कर लेंगे। कैसा भी आपका कपड़ा है उसको आप तिरछा करें। फिर देखिए हम यहाँ पे लेंगे एक इंच, पट्टी की जो चौड़ाई है वो हम एक इंच लेंगे। अगर आप नए हैं तो आप डेढ़ इंच भी ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक इंच लिया है क्योंकि कपड़ा ये सूती है, सूती कपड़े में हमें ज़्यादा दिक्कत नहीं आती है। अब देखिए हमने एक एक इंच की चौड़ाई में पट्टी ली। अब हमें इसको जोड़ना है। पट्टी को हम इस तरीके से रखेंगे और हमें ज़्यादा नहीं, बस हमें आधा इंच का इसमें कपड़ा दबाना है, कम ज़्यादा नहीं करना है। अब हमने यहाँ पे आधा इंच का कपड़ा दबा दिया। इसी तरीके से हम सारी पट्टियाँ ऐसे ही जोड़ेंगे। अब देखिए हमने पट्टियाँ जोड़ दी। अब इसके बाद देखिए हमें यहाँ से बराबर करना है। पट्टी को हमने बराबर किया और गले के ऊपर हम ये पट्टी को रखेंगे, आधा इंच बाहर रखेंगे। पट्टी को हमें खींचना नहीं है, बस गले के ऊपर रखना है। कपड़ा हमारा सूती है, हमें खींचना नहीं है। लेकिन हमें एक बात का ध्यान रखना है, जो भी हमारा कपड़ा वो बराबर दबना चाहिए, यानी कि आधा इंच तो आधा इंच, जो जोड़ है ना वो ज़्यादा लगेगा, ऐसे काट लेंगे बराबर। आधा इंच ही हमारा जो भी कपड़ा है वो दबना चाहिए। अब देखिए जो भी गलतियां वो मैं आपको बताती जाऊंगी। अब देखिए यहाँ पे हमारी पट्टी छोटी है तो हम इसमें एक पट्टी और जोड़ लेंगे। अब देखिए हमने एक पट्टी और जोड़ी है और आधा इंच यहाँ पे छोड़ा है कपड़ा, ये ज़रूरी है। अब देखिए हमें इसको ऐसे करना है, जब भी हमारी पाइपिंग अच्छी आएगी।
अब हमें पट्टी को ऐसे करना है इस तरीके। तो करीब हमें यहाँ पे कितनी चौड़ाई लेनी है, आधा इंच से थोड़ा सा ज़्यादा। अब देखिए हम कपड़े को आधा आधा इंच का दबाते जा रहे हैं, वो देखें। और यहाँ पे जो अंदर का कपड़ा है वो हमारा इसके अंदर ही दब रहा है, इसका ध्यान रखें। इस तरीके से हमने सिलाई लगा ली। अब अंदर का जो कपड़ा है वो काटेंगे। अब देखिए हमने अंदर का कपड़ा देखिए कितने अच्छे से काटा है और अंदर का कपड़ा दबा भी है। देखिए ये कुछ गलतियां हैं जो आप करते हैं, अंदर का कपड़ा दबाते नहीं हैं। तो इस तरीके से आप दबाएंगे ना तो पाइपिंग आपकी सौ परसेंट अच्छी आएगी, ये मैं आपको गारंटी से बता रही हूँ। अंदर का कपड़ा हमारा अच्छे से दबना चाहिए इस तरीके से। तो अब हम इसकी पाइपिंग बनाएंगे। तो यहाँ पे जो भी धागे हैं वो काटेंगे। इसके बाद देखिए इस तरीके से हमें करना है पट्टी को अंदर की साइड। अब यहाँ पे जैसे भी हम पतली बना रहे हैं उतनी पतली रखेंगे हम, उतना ही हमें दबाना है। पाइपिंग के नीचे सिलाई लगानी है, ऊपर नहीं लगानी है, एक बात का ध्यान रखें। अब देखिए थोड़ी सी हमें इस तरीके से पट्टी बनानी है। और देखिए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें, क्योंकि कुछ लोग नहीं जानते हैं पाइपिंग, वो भी सीख जाएं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। अब देखिए हमें एक बराबर ही पाइपिंग बनानी है, एक बराबर ही दबाना है, हमें कहीं मोटा पतला नहीं करना और इसे हमें जल्दबाजी में नहीं बनाना है, हमें आराम से बनाना है।
अब देखिए जो ये कपड़ा बाहर है ना पट्टी का, वो भी हम ऐसे अंदर की साइड दबाएंगे इस तरीके से। अब देखिए कितना अच्छा गला आया है और आप देख रहे हैं कि कितनी बराबर पाइपिंग आई है, एकदम कहीं मोटी ना पतली। और देखिए कितनी अच्छी आई है। तो देखिए आप लोग भी थोड़ी मेहनत कीजिए, एक दो बार बनाएंगे तो नहीं आएगा। जैसे सिल्की कपड़ा है तो उसमें आप कोशिश कीजिए कि अंदर वाली अस्तर वाली ही पट्टी लगाएं, जो मैंने अभी बताया गला उसी तरीके से बनाएं, क्योंकि सिल्की कपड़े पे ज़्यादा अच्छी नहीं आती है। लेकिन जो पुराने लोग हैं उनको अच्छी भी आती है, वो बना लेंगे, लेकिन जो नए लोग हैं उन पे नहीं आएगी। तो कोशिश कीजिए पहले आप सूती कपड़े पे बनाएं, फिर उसके बाद आप किसी भी कपड़े पे बना सकते हैं। और देखिए अगर आपके कुछ समझ में नहीं आया है तो प्लीज़ नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि हमारे ये समझ में नहीं आया है, तो फिर मैं कोशिश करूंगी और अच्छे से आपको समझाने की। आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। जो नए लोग हैं वो वीडियो को पहली बार देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इससे कि आने वाली जो नई वीडियो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। धन्यवाद।